बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे हैं आप सब? आज हम Gotta Patti में बहुत ही खूबसूरत सा neck dasign बनाएंगे। स्लीव डिज़ाइन तो आपने बहुत से देखे होंगे, लेकिन neck dasign यहाँ पर मैं आज रेडी करूँगी। तो मैंने यहाँ पे देखें टू पॉइंट से तकरीबन इसकी जो चौड़ाई है ना वन इंच कम ही है, और जो है वन इंच इसकी जो है मतलब गुलाई साइड जो हमने रखा है वो है, मतलब लेंथ रखी है हमने। तो यहाँ पर मैंने हार्ड शीट का देखें पेज लेयर लिया है और उसको मैंने कट कर लिया है इस तरीके से, मतलब टू पॉइंट से थोड़ा सा कम इसकी जो है लंबाई है और ऊपर की साइड जो इसकी गहराई है वो है वन इंच। तो इस तरीके से हमने देखें गोल नेक को मार्क कर लिया है। आप अपनी चॉइस के हिसाब से नेक को मार्क कर लीजिएगा। तो देखें वन साइड मैंने कंप्लीट कर ली है, अब सेकंड की बारी है। आप अपनी चॉइस के हिसाब से neck dasign रेडी कर सकते हैं, जितना चाहें इस डिज़ाइन को आप बढ़ा सकते हैं। तो यहाँ पर देखें जो मैंने पहले ड्रॉ किए हैं ना गोल सर्कल, उनकी उनके दरमियान में रखना है, इसको दरमियान में रखकर इस तरीके से देखें ड्रॉ कर लेना है। और यहाँ पर हम जो है फ्लावर बनाएंगे देखें, और यहाँ पर हम फ्लावर बनाएंगे Gotta Patti के। और यहाँ पर देखें मैं सितारा पत्ती वगैरह अटैच करूँगी। तो आपने वीडियो लास्ट तक वॉच करनी है, बहुत ही कम टाइम में बहुत ही प्यारा सा neck dasign रेडी करेंगे। आजकल ये बहुत इन है। तो देखें यहाँ पर हम ड्रॉ अपना कंप्लीट कर लेंगे। यहाँ पर तमाम फ्लावर Gotta Patti के आएंगे। और यहाँ पर देखें मैंने जो दरमियान में बनाई है ना छोटी सी लीव्स, आप अपने हिसाब से ही यहाँ पर मतलब अपनी चॉइस के हिसाब से बना सकते हैं। यहाँ पर देखें मैंने सात इंच चौड़ाई और साढ़े तीन इंच गहराई ली है नेक की। अब यहाँ पर देखें मैं आपको ये एक ट्रिक बताने लगी हूँ कि आप लोग जब Gotta Patti को बॉबिन में भरते हैं ना तो आप लोग बिल्कुल जल्दी जल्दी भर लेते हैं। तो कहने का मतलब ये है कि आपने जब इसको Gotta Patti को बॉबिन में ना फिल करना है ना तो इस तरीके से करना है कि बिल्कुल स्ट्रेट स्ट्रेट। देखें मैं हाथ से ही कर रही हूँ, ये बिल्कुल भी मशीन से नहीं फिल की की जाएगी ना बॉबिन, क्योंकि इसका जब हम गोटे को ना फिल करेंगे देखें इस तरीके से हमें बिल्कुल स्ट्रेट ही गोटा को रखना है, बिल्कुल भी ऐसे नहीं करना कि बस जल्दी जल्दी हमने इसमें फिल कर लिया तो ये उल्टा सीधा जैसे चला जाए। तो यहाँ पर देखिए मैंने लूज़ कर लिया है यहाँ पर स्क्रू को थोड़ा सा। तो लूज़ करने के बाद इतना लूज़ करना है आपने कि इजीली आपका गोटा जो है बाहर आ सके उससे। तो मैंने यहाँ पर देखें फ्यूजिंग पर रफ़ करके सिलाई देख ली है, बिल्कुल परफेक्ट है हमारा। चलिए अब हम stitching स्टार्ट करते हैं। तो बस इस तरीके से पहले नेक को डबल मार्क कर लूँगी मैं, सिंगल मैंने कर लिया है, डबल भी बाद में कर लूँगी। देखें इतना खूबसूरत बनेगा ना कि आप भी अपने मतलब आपका भी दिल करेगा कि आप अपनी शर्ट पे बनाएं, अपने अपने स्लीव पर बनाएं। स्लीव डिज़ाइन तो इस तरीके के आपने बहुत से देखे होंगे, तो मैंने सोचा थोड़ा अलग आपके साथ शेयर कर देती हूँ कि अगर आप नेक पर बनाना चाहें तो आप नेक पर भी इजीली बना सकें इसी डिज़ाइन को। तो बस इस तरीके से देखें जो हमने मार्क किया है ना पहले सर्कल टाइप, उसी के ऊपर हमने इस तरीके से स्टिच लगाते जाना है। देखें बहुत ही प्यारा सा neck design ready होगा और डिसेंट सिंपल सा और फैंसी लुक देगा ये। तो अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी से लाइक कर दीजिए वीडियो को। अगर वीडियो अच्छी लगे तो अपनी फैमिली फ्रेंड्स में भी शेयर कर दीजिए। देखें कितना खूबसूरत बन रहा है, नीट बिल्कुल थ्रेड की तरह ही। तो मैंने देखें नेक पर डबल मार्क कर लिया था। अब हम सेकंड जो है ड्रॉ हमारा उसको कंप्लीट करेंगे। तो यहाँ पर देखें हमें कट नहीं करना है, बिल्कुल इसी तरीके से सर्कल बनाते आना है। जो हमारे सेकंड वाले सर्कल हैं उनको इस तरीके से ही हमने स्टिच लगाते आना है। स्टिच जब हमारा कंप्लीट हो जाएगा फिर बाकी का काम हम दोबारा से स्टार्ट करेंगे। तो छः मिनट की वीडियो में मैं आपके साथ बहुत ही प्यारा सा Gotta Patti का neck dasign शेयर करने लगी हूँ। ड्रॉ आपने बढ़ाना है तो आप बढ़ा भी सकते हैं। इन्हीं सर्कल को आप दरमियान में रखते रखते बिल्कुल मार्क कर लीजिए। तो यहाँ पर हमारा जो है स्टिच कंप्लीट हुआ। ये देखें फ्लावर मैंने लिए हैं बहुत ही खूबसूरत से। तो ये आपको धागा शॉप से इजीली मिल जाएंगे। तो बहुत ही कम खर्च में ये आप neck dasign या फिर स्लीव डिज़ाइन बना सकते हैं। कंप्लीट जो इस पर ख़र्च आएगा ना तकरीबन से तकरीबन भी इस नेक पर मेरे आया है हंड्रेड रुपीज़ तकरीबन, क्योंकि मैंने जो लिया है गोटा वो है सेवेंटी का, तो वो गोटा सिर्फ हमारा थोड़ा सा ही यूज़ हुआ है। बाकी का गोटा वेस्ट नहीं होगा, हम किसी भी डिज़ाइन में यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर जो फ्लावर लिए हैं मैंने तकरीबन ये मुझे फिफ्टी रुपीज़ के हिसाब से बारह मिले हैं तकरीबन। तो इसी तरीके से मैंने लिए हैं। ये बहुत ही इजीली आपको धागा शॉप से मिलेंगे और बहुत ही कम प्राइस में। तो यहाँ पर देखें आप चाहें तो सुई से भी अटैच कर सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पर मशीन का ही इस्तेमाल किया है क्योंकि यहाँ पर कोई बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ेगा अगर हम जो है सुई से अटैच करें या फिर जो है मशीन से। तो यहाँ पर मशीन से अटैच करने के बाद मैं ये तमाम धागे कट कर लूँगी अच्छे से। लीजिए मैंने धागे तमाम कट कर लिए हैं। अब मैं अंदर भी ये देखें फ्लावर लगा लूँगी। तो देखें कितना खूबसूरत लग रहा है, डिसेंट हमारा जो है neck design फैंसी लुक में बना है। तो चलिए अब यहाँ पर हम सितारा पत्ती, कट मोती और जो है बाकी क्रिस्टल वगैरह यूज़ करेंगे। आप अपने हिसाब से ही यहाँ पर कुछ भी यूज़ कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर देखें दो कट मोती और एक क्रिस्टल और दो सितारा पत्ती लगाई हैं। और देखें इस तरीके से, बस इस तरीके से जहाँ हमें खाली लग रहा है हमारा नेक हम वहाँ पर लगा लेंगे। बस दरमियान से काफ़ी खाली जगह है तो इसीलिए मैंने फिल करने के लिए यहाँ पर ये यूज़ किया है। आप अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग कुछ भी लगा सकते हैं। यहाँ पर इसको ज़्यादा फैंसी लुक देना है तो आप इस डिज़ाइन को बढ़ा लीजिए या फिर फ्लावर्स बढ़ा लीजिए। इस तरीके से देखें बस लगाना है। अब ज़्यादा टाइम नहीं लूँगी मैं आपका, आपको कंप्लीट लुक दिखाऊँगी इसकी। बहुत ही खूबसूरत लग रहा है। तो लीजिए हमारे जो neck dasign की फ़ाइनल लुक कितनी खूबसूरत है। अगर आपको मेरी वीडियो आज की पसंद आई हो, बहुत ही प्यारा सा और डिसेंट सा neck dasign बना है, पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपनी फैमिली फ्रेंड्स में शेयर कीजिएगा। मुझे दुआओं में याद रखिएगा, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। मिलती हूँ किसी ऐसी ही अच्छी सी वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।